नमस्कार दोस्तों, gsrecipe के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम mahajanpad के बारे में डिस्कस करेंगे। mahajanpad से रिलेटेड जितने भी प्रश्न आए हुए हैं पिछले सालों में, उन सब के बारे में डिस्कशन किया जाएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि निम्नलिखित में से किस एक को मौर्य पूर्व काल के सोलह महाजनपदों में से सूचीबद्ध नहीं किया गया है। तो वह कौन सा जनपद है जिसे सूचीबद्ध नहीं किया गया है? इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, कलिंग को सूचीबद्ध नहीं किया गया है। आप सबको पता है जो महाजनपदों की संख्या है वह कुल कितनी है? महाजनपदों की कुल संख्या सोलह है, ठीक है। और इन महाजनपदों का जो उल्लेख किया गया है वो दो जगह पे उल्लेख किया गया है। एक बौद्ध एक बौद्ध ग्रंथ है जिसका नाम है अंगुत्तर निकाय। क्या नाम है जिसका? जिसका नाम है अंगुत्तर निकाय। इसमें भी सोलह महाजनपदों के बारे में बताया गया है। और दूसरा ये तो बौद्ध ग्रंथ है, और एक जैन ग्रंथ है जिसका नाम है भगवती सूत्र। जिसका क्या नाम है? भगवती सूत्र। इन दोनों ग्रंथों में सोलह महाजनपदों का उल्लेख किया गया है। और वह सोलह जनपद कौन कौन से हैं, आप मैं नाम बोलता जाऊंगा, आप नोट करते जाइएगा। पहले mahajanpad का नाम है काशी, दूसरे mahajanpad का नाम है कौशल, तीसरे mahajanpad का नाम है अंग, चौथे mahajanpad का नाम है मगध, पांचवें mahajanpad का नाम है वज्जी, छठवें mahajanpad का नाम है मल्ल, सातवें mahajanpad का नाम है चेदी, आठवें mahajanpad का नाम है वत्स, नौवें mahajanpad का नाम है पांचाल, दसवें mahajanpad का नाम है मत्स्य और ग्यारहवें mahajanpad का नाम है सूरसेन, बारहवें mahajanpad का नाम है अश्मक, फिर उसके बाद तेरहवें mahajanpad का नाम है अवंती, चौदहवें mahajanpad का नाम है गांधार, पंद्रहवें जनपद का नाम है mahajanpad का नाम है कंबोज और लास्ट सोलहवें mahajanpad का नाम है कुरु, ठीक है। और इसमें से अगर सोलह महाजनपदों में कुल आठ महाजनपदों की जो लोकेशन है ये वर्तमान में उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो ये इसका इस प्रश्न का जो सही आंसर है वह क्या है? वह है option number D, Kalinga is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है वर्तमान उत्तर प्रदेश में भारत के प्राचीनतम सोलह सोलह mahajanpad में कुल कितने mahajanpad स्थित है? कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में। मैंने बताया था कितने उत्तर प्रदेश में स्थित है, आठ। Option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है कि देख लीजिए कितनी बार ये प्रश्न पूछा गया है ना। क्वेश्चन क्या है? सोलह महाजनपदों का उल्लेख किस में मिलता है? महाभारत में मिलता है? नहीं। रामायण में मिलता है? नहीं। मैंने बताया था जो बौद्ध एक ग्रंथ है जिसका नाम है अंगुत्तर निकाय, इसमें उल्लेख मिलता है। और एक जैन ग्रंथ है जिसका नाम है भगवती सूत्र, उसमें इसका उल्लेख मिलता है। तो option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है प्राचीन भारतीय महाजनपदों के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है?
तो पढ़ते चलिए, बताते चलिए। पहला कथन बोल रहा है कि सभी mahajanpad अल्पतंत्रीय थे जहां शक्ति का प्रयोग लोगों के एक समूह द्वारा किया जाता था। तो यह कथन जो है बिल्कुल गलत है, सही नहीं है। ठीक है। दूसरा कथन क्या बोल रहा है? दूसरा कथन बोल रहा है सभी mahajanpad पूर्वी भारत में अवस्थित थे, तो ये भी कथन बिल्कुल गलत है। तीसरा बोल रहा है mahajanpad कोई सेना नहीं रखते थे, तो ये भी गलत है। और चौथा बोल रहा है बौद्ध एवं जैन ग्रंथों में सोलह महाजनपदों को सूचीबद्ध किया गया है, तो मैंने बोला था बुद्ध का अंगुत्तर निकाय और जैन का भगवती सूत्र, इन दोनों में महाजनपदों के बारे में सूचीबद्ध किया गया है। Option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न सूची वन सूची दो दे रहा है और एक तरफ दे रखा है mahajanpad, दूसरी तरफ दे रखा है राजधानी। सबसे पहले इस आंसर को जानने से पहले मैं जो सोलह जनपद के जो मैंने नाम लिखवाए थे उसके आगे एक कॉलम आप खींच के उसके सामने उसकी राजधानी नोट कर सकते हैं। ठीक है, मैं mahajanpad के नाम बोलता जाऊंगा और उसके सामने राजधानी का नाम आप लिखते जाएंगे। पहला mahajanpad था अंग। अंग की जो राजधानी है उसका नाम क्या है? उसका नाम है चंपा। ठीक है। दूसरा mahajanpad है मगध। इसकी राजधानी क्या है? इसकी राजधानी है राजगृह, राजगृह या गिरिव्रज, गिरिव्रज। फिर तीसरा जो mahajanpad है जिसका नाम है वज्जी, इसकी राजधानी क्या है? वज्जी की राजधानी है वैशाली। वज्जी की राजधानी वैशाली। फिर चौथे नंबर पे आता है काशी। काशी की राजधानी क्या थी? वाराणसी। काशी की राजधानी क्या थी? वाराणसी। फिर उसके बाद पांचवें नंबर पे आता है कौशल। कौशल की राजधानी क्या थी? कौशल की राजधानी थी श्रावस्ती। क्या थी? श्रावस्ती। छठवें नंबर पे आता है मल्ल। मल्ल की राजधानी क्या थी? मल्ल की राजधानी थी पावा। पावा भी बोल सकते हैं या कुशीनगर बोल सकते हैं। क्या? कुशीनगर बोल सकते हैं। सातवें नंबर पे आपका आता है, सातवें नंबर पर आपका आता है वत्स। वत्स की राजधानी क्या थी? वत्स की राजधानी थी कौशाम्बी। वत्स की राजधानी क्या थी? कौशाम्बी। फिर उसके बाद आठवें नंबर पे क्या आता है? आठवें नंबर पे आता है कुरु। कुरु की राजधानी क्या थी? इंद्रप्रस्थ। कुरु की राजधानी क्या थी? इंद्रप्रस्थ। नौवें नंबर पे आता है पांचाल। पांचाल की राजधानी क्या थी? पांचाल की राजधानी थी अहिच्छत्र, अहिच्छत्र या इसको हम काम्पिल्य भी बोल सकते हैं। क्या? काम्पिल्य भी बोल सकते हैं। फिर उसके बाद दसवें नंबर पे आपका आता है अवंती। अवंती की राजधानी क्या थी? अवंती की राजधानी थी उज्जैनी। क्या राजधानी थी? उज्जैनी। उज्जैनी भी बोल सकते हैं या माहिष्मती भी बोल सकते हैं, माहिष्मती भी बोल सकते हैं। फिर उसके बाद ग्यारहवें नंबर पे आता है mahajanpad सूरसेन। सूरसेन की राजधानी सूरसेन की राजधानी क्या थी? इनकी राजधानी थी मथुरा।
ठीक है, बारहवें नंबर पे आपका आता है चेदी। चेदी की राजधानी क्या थी? चेदी की राजधानी थी सोथिवती, सोथिवती था, या इसको हम सुक्तिमती भी बोल सकते हैं। क्या? सुक्तिमती भी इसको बोला जा सकता है। बारह के बाद तेरहवें नंबर पे mahajanpad है मत्स्य। मत्स्य की राजधानी क्या थी? मत्स्य की राजधानी थी विराटनगर। मत्स्य की राजधानी थी विराटनगर। उसके बाद आता है गांधार, सॉरी उसके बाद आता है अश्मक। उसके बाद क्या आता है चौदहवें नंबर पे अश्मक। अश्मक की राजधानी क्या थी? अश्मक की राजधानी थी पोतन। उसके बाद पंद्रहवें नंबर पे आता है गांधार। गांधार की राजधानी क्या थी? गांधार की राजधानी थी तक्षशिला। क्या थी? तक्षशिला। उसके बाद सोलहवें नंबर लास्ट पे आता है कंबोज। कंबोज की राजधानी क्या थी? कंबोज की राजधानी थी राजपुर। राजपुर भी बोल सकते हैं या इसको हाटक भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? हाटक भी बोल सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रश्न में आप सही मिलान कर सकते हैं। सही मिलान क्या है? मत्स्य की राजधानी मैंने क्या बताई थी? मत्स्य की राजधानी थी विराटनगर, तो ए का हो जाएगा तीन, पहला कट गया ए, दूसरा कट गया ए। <coughs> फिर कुरु की राजधानी क्या बताई थी? कुरु की राजधानी बताई थी इंद्रप्रस्थ, तो बी का चार दोनों में सेम है। सूरसेन की राजधानी क्या बताई थी? मथुरा, तो सी का एक, सी का एक सी में है, तो इसका क्या हो जाएगा answer? Option number D is the right answer. और अस्मक की राजधानी क्या थी? अस्मक की राजधानी थी पोतन। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है क्या है? वह है ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अच्छा, इसके बारे में कुछ और महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य ये है कि जो कलिंग एक प्रमुख नगर था, वह किस कलिंग का एक प्रमुख नगर क्या था? उसका नाम था दंतपुर। उसका नाम क्या था? दंतपुर नाम था। पहला फैक्ट ये। दूसरा फैक्ट आप नोट कर सकते हो कि एक जगह है जिसका नाम है सौवीर। सौवीर या सिंध का एक प्रमुख, इसका मतलब सौवीर को ही सिंध बोला जाता था। इसका एक प्रमुख नगर था जिसका नाम रोरूक था। जिसका नाम क्या था? रोरूक। और यह व्यापार का एक प्रमुख केंद्र था। और तीसरे महत्वपूर्ण तथ्य में आप नोट कर सकते हैं कि आधुनिक जो इस समय रुहेलखंड की जो बरेली है, बदायूं है तथा जो फर्रुखाबाद के जिलों से मिलकर प्राचीन का जो पांचाल बनता था ना, तो पांचाल महा mahajanpad जो है वो इन्हीं सबको मिला के बनता था। कौन कौन को? बरेली को, बदायूं को और फर्रुखाबाद को, इन सबको मिला के क्या बनता था? पांचाल बनता था। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब था क्या था? वह था option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोला निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? इसमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, ये सही सुमेलित नहीं है, बाकी सब सही सुमेलित है। तो ये सामने दिया क्या गया है? सामने एक तरफ दे रखा है mahajanpad और दूसरी तरफ दे रखा है राजधानी। तो अंग की राजधानी मैंने चंपा बताई थी, सही है। वत्स की राजधानी कौशाम्बी था, ये भी सही है। मत्स्य की राजधानी विराटनगर थी। कौशल की राजधानी अच्छिंद्र नहीं थी। कौशल की राजधानी क्या थी? कौशल की राजधानी थी श्रावस्ती। क्या था? श्रावस्ती थी राजधानी इसकी।
और ये जो दे रखा है अहिच्छत्र, यह किसकी राजधानी थी? यह राजधानी थी पांचाल की। किसकी राजधानी थी? पांचाल की राजधानी थी। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? है option number B is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है कि एक तरफ जनपद दे रखा है, दूसरी तरफ राजधानियाँ दे रखा है, आप मैच कर सकते हैं। कौशल की राजधानी क्या थी? मैंने बताया था श्रावस्ती कौशल की राजधानी। चेदी की राजधानी क्या थी? चेदी की राजधानी थी सुक्तिमती। वत्स की राजधानी क्या थी? वत्स की राजधानी थी कौशाम्बी। और मत्स्य की राजधानी थी विराटनगर। तो देख लीजिए इसका ऑप्शन क्या होगा? इसका ऑप्शन होगा option number D is the right answer, D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न फिर से राज्य दे रखा है, प्रमुख नगर दे रखा है, उनका मिलान करना है। ठीक है, तो जो राज्य हैं अस्मक, अस्मक से रिलेटेड क्या है? अस्मक की राजधानी पोतन थी। अवंती की राजधानी महेशमती थी। और कलिंग की राजधानी क्या थी? कलिंग कलिंग का एक महत्वपूर्ण नगर था, उसका नाम क्या था? दंतपुर था। ठीक है, और एक सौवीर है, इसका प्रमुख नगर क्या था? इसका प्रमुख नगर का नाम रोरूक था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? इस प्रश्न का सही जवाब होगा option number C is the right answer. ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इस प्रश्न का आंसर है ऑप्शन नंबर सी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? अगला प्रश्न है महाभारत के अनुसार उत्तरी पांचाल की राजधानी क्या थी? महाभारत के अनुसार जो उत्तरी पांचाल की जो राजधानी थी ना, उसका नाम था Ahichchhatra. Ahichchhatra. Option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है कि किस आधुनिक अंचल से प्राचीन पांचाल की पहचान की जा सकती है? किससे की जा सकती है? रुहेलखंड से पहचान की जा सकती है। Option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न दे रहा है कि एक तरफ राजा का नाम दे रखा है और दूसरी तरफ राज्य दे रखा है, <coughs> तो आप मिलान कर सकते हैं। प्रद्योग जो राजा है वह किससे रिलेटेड है? प्रद्योग राजा जो है वह अवंती से रिलेटेड है। तो ए का तीन, वैसे आ तो पहले से ही आंसर गया है, ठीक है, option number C is the right answer, लेकिन फिर भी आप जान जाइए। उदयन जो राजा थे वह कहाँ के थे? वह वत्स के राजा थे। जो प्रसेनजित थे वह कहाँ के राजा थे? वह राजा थे कौशल के। कहाँ के? कौशल के। और अजात अजात शत्रु जो थे वह मगध के राजा थे। तो option number C is the right answer. ठीक है, और मैंने पहले भी बता रखा है कि जो ये mahajanpad का उल्लेख मिलता है यह बौद्ध ग्रंथ के अंगुत्तर निकाय से मिलता है। ठीक है, और ये जो सोलह mahajanpad है ना, ये महात्मा बुद्ध के उदय के पूर्व समस्त आ, मतलब उत्तरी भारत को सोलह बड़े राज्यों में विभाजित कर दिया गया था। और सोलह mahajanpad जिन्हें कहा जाता था, इन्हें हम सोडस mahajanpad भी बोलते हैं। क्या? सोडस, सोडस mahajanpad भी इन्हें बोला जाता है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न फिर से बता रहा है, इसमें बोल रहा है निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है। इसमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? Option number D is the right answer. बाकी सब सही सुमेलित हैं। अगर कुरुक्षेत्र से रिलेटेड हिमाचल प्रदेश नहीं है तो कुरुक्षेत्र से रिलेटेड है क्या? कुरुक्षेत्र जो है, कुरुक्षेत्र जो था वह इस समय के, वर्तमान समय के अगर दिल्ली तथा मेरठ के एक बिल्कुल सीमा से लगे लगा हुआ एक क्षेत्र है जिसका नाम है थानेश्वर, जो कि हरियाणा में, हरियाणा के अंतर्गत आता है, जिसकी राजधानी के रूप में हस्तिनापुर था।
इंद्रप्रस्थ था तथा इशुकर का जो उल्लेख है ना वो इसी में मिलता है। तो ये जो डी ऑप्शन है ये सही सुमेलित नहीं है, बाकी सब सही सुमेलित हैं। <coughs> चलिए इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? इस प्रश्न का सही जवाब है option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोला निम्नलिखित युग्मों में कौन सही सुमेलित नहीं है, इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा option number C is the right answer. ठीक है, इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य ये है कि बुद्ध काल में गंगा घाटी में कई गणराज्यों के अस्तित्व के प्रमाण हमें मिले हैं। और अस्तित्व के प्रमाण कौन कौन से हैं? जैसे पहले नंबर पर अगर आप नोट कर सकते हो तो कपिलवस्तु के जो शाक्य हैं इनका भी उल्लेख किया गया है। फिर दूसरे नंबर पर सुमसुमार पर्वत के भग्ग का भी उल्लेख किया गया है। फिर तीसरे नंबर पर अलकप के बुली का उल्लेख किया गया है। फिर चौथे नंबर पे केशपुत्र के कालाम का उल्लेख किया गया है। पांचवें नंबर पे रामगाम के कोलिय का उल्लेख किया गया है। छठवें नंबर पे कुशीनारा के मल्ल का उल्लेख किया गया है। सातवें नंबर पे पावा के मल्ल का उल्लेख किया गया है। आठवें नंबर पे पिपलीवन के मौर्य का उल्लेख किया गया है। नौवें नंबर पे वैशाली के लिच्छवी के लोगों का उल्लेख किया गया है। और दसवें नंबर पे मिथिला के विदेह का उल्लेख किया गया है। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर था वह क्या था? वह था option number C is the right answer. ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है कि निम्नांकित चार राजाओं में से किन दो के वर्धमान महावीर और गौतम बुद्ध के साथ समान मैत्रीपूर्ण संपन्न संबंध थे, वह कौन था? तो जो मगध के बिंबिसार थे उनका भी संबंध अच्छा था और जो मगध के अजातशत्रु थे उनका भी संबंध अच्छा था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वन और फोर। बाकी कौशल के प्रसेनजीत नहीं थे और अवंती के प्रद्योत भी नहीं थे। बुद्ध एवं महावीर के जो मगध राज बिंबिसार और अजातशत्रु के साथ हमेशा से महत्वपूर्ण संबंध रहे हैं। इसके अतिरिक्त जो कौशल के जो प्रसेनजीत हैं ये जो है ना, ये जैन धर्म के नहीं, ये बुद्ध के अनुयायी थे और बुद्ध जी के ये एक तरीके से मित्र भी थे। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? वो होगा option number B is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक ईसा पूर्व छठी शताब्दी के प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य था? तो वह सब शक्तिशाली राज्य कौन था? Option number C is the right answer, Kashi था। ठीक है, अगर छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व की बात की जाए तो उसके प्रारंभ में जो काशी था वह भारत का सर्व सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य था। जातक कथाओं में जातक कथाओं में इसके समकालीन नगर राज्यों की अपेक्षा इसकी समृद्धि व संपन्नता का बहुत हमें साक्ष्य मिलता है, प्रमाण मिलता है। और काशी mahajanpad जो था ना, ये जो काशी था यह एक तरीके से सूती, सूती एवं रेशमी वस्त्र के लिए, सूती एवं रेशमी वस्त्र के लिए यह प्रसिद्ध था। कौन? काशी प्रसिद्ध था। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? वह है option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोला है काशी mahajanpad निम्न में से किसके लिए प्रसिद्ध था? तो मैंने बताया है यह किसके लिए प्रसिद्ध था, यह सूती एवं रेशमी वस्त्र के लिए प्रसिद्ध था। ठीक है, option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है प्राचीन श्रावस्ती का नगर विन्यास किस आकृति का है? तो प्राचीन श्रावस्ती का जो नगर विन्यास है वह अर्धचंद्राकार है। वो कैसा है? वह अर्धचंद्राकार है। Option number B is the right answer. अगले इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। जो प्राचीन श्रावस्ती जो है ना, वह श्री राम जी के जो पुत्र है पुत्र थे लव, उनकी राजधानी थी। कौन? श्रावस्ती उनकी राजधानी थी। सहेत महेत के खंडहरों से हमें यह पता चलता है कि इस नगर का इस नगर का जो आकार था वह अर्धचंद्राकार था। और गौतम बुद्ध के समय जो यह कौशल नरेश प्रसेनजित की राजधानी भी थी। ठीक है, बुद्ध के जीवन से संबंधित अनेक स्थलों के खंडहर यहाँ उत्खनन द्वारा प्रकाश में लाए गए हैं। यहीं पर एक तरीके से देखा जाए तो अनाथ पिंडक का जेतवन विहार भी है और बुद्ध से संबंधित एक गंधकुटी है और एक कोसंब कुटी नामक दो विहार भी यहाँ से मिले हैं। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब था वह क्या था? वह था option number B is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है कि उदयन वासवदत्ता की दंत कथा किससे संबंधित है? यह जो है यह संबंधित है उज्जैन से। Option number A is the right answer. ठीक है, इसके बारे में भी कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य ये है कि जो उदयन वासवदत्ता की जो दंत कथा है वह उज्जैन से संबंधित है, ये तो पता चलता है। इस कथा का जो वर्णन है ना <coughs> वह <coughs> एक नाटक में मिलता है। उस नाटक का नाम क्या है? उस नाटक का नाम है स्वप्न वास स्वप्नवास वदत्तम। स्वप्नवास वदत्तम यह क्या है? यह एक नाटक है। और इसकी जो रचना की थी वह किन्होंने की थी? इसकी रचना जो की थी वह महाकवि भास जी ने की थी। महाकवि भास जी ने इसकी रचना की थी। इसमें इस रचना में था क्या? इस रचना में उदयन जो थे, जो वत्सराज उदयन थे, और एक अवंती नरेश की एक पुत्री थी जिनका नाम था वासवदत्ता। जिनका नाम क्या था? वासवदत्ता जो है उनका नाम था। इन दोनों लोगों के प्रेम कथा का वर्णन इसमें किया गया है। यह जो कथा है उस समय की है जब उदयन जो है उज्जैनी में कैद थे। और उज्जैन का अगर ये भी कोई क्वेश्चन पूछ ली पूछ लिया जाए कि उज्जैन का प्राचीन काल में नाम क्या था, तो उज्जैन का प्राचीन काल में नाम था अवंतिका।
उसका नाम क्या था? उसका नाम था अवंतिका। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब था वह क्या था? वह था option number A is the right answer. ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है उज्जैन का प्राचीन काल में नाम क्या था? तो मैंने लास्ट में बताया था उज्जैन का प्राचीन नाम क्या था, उसका नाम था अवंतिका। क्या था? अवंतिका। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोला निम्नलिखित जनपदों में से छठी शताब्दी ईस्वी में कौन सा गणराज्य था? तो इसमें से जो इसका सही आंसर है वह है option number D is the right answer. देखो फिर से जल्दी जल्दी मैं बता देता हूँ जो पहले फैक्ट मैं बता चुका हूँ। बहुत जो ये सोलह mahajanpad थे, जो mahajanpad थे सोलह mahajanpad, इनका जो उल्लेख मिलता है वह बौद्ध ग्रंथ के अंगुत्तर निकाय में और जैन धर्म के एक ग्रंथ है जिसका नाम है भगवती सूत्र, इसमें इसका उल्लेख मिलता है। और जो सोलह जनपद है उनका नाम क्या है? पहला है काशी, फिर है कौशल, अंग, मगध, वज्जी, मल्ल, चेदी, वत्स, कुरु, पांचाल, मत्स्य, सूरसेन, अस्मक, अवंती, गांधार, कंबोज। ठीक है, ये सब ये सब क्या थे? यह सोलह mahajanpad थे। इन राज्यों में दो प्रकार के राज्य थे। ये जो सोलह mahajanpad थे ना, सोलह जन mahajanpad में दो प्रकार के राज्य थे, मतलब दो ऐसे राज्य थे जिसमें गणतंत्र चलता था। वह दो राज्य कौन थे? एक राज्य का नाम था वज्जी, एक राज्य का नाम था वज्जी और दूसरे राज्य का नाम था मल्ल। ये दो ऐसे राज्य थे जहाँ पर गणतंत्र था और बाकी जो चौदह mahajanpad बचे थे उसमें क्या था? उसमें राजतंत्र था। ठीक है, और अगर वज्जी संघ की बात की जाए तो वज्जी संघ में वज्जी के अतिरिक्त वैशाली के लिच्छवी, मिथिला के विदेह तथा कुंडग्राम के ज्ञात्रक भी प्रमुख थे। ठीक है, तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वज्जी की बजाय ये मल्ल भी दे सकता था, है ना। तो दोनों आपको याद रखने, सोलह जनपद में केवल वज्जी और मल्ल ऐसे थे जो गणतंत्र थे, बाकी सब जो थे वह राजतंत्र थे। ठीक है, और अगर <clears throat> चलिए ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इस प्रश्न का सही जवाब क्या था? इस प्रश्न का सही जवाब था ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है निम्नलिखित जनपदों में गढ़ संघ मतलब जो गणतंत्र राज्य था उनके बारे में आपको बताना है कि गणतंत्र राज्य कौन सा था। मैंने बताया था कौन सा था, वह था वज्जी, और अगर यहाँ पे मल्ल दिया होता तो वो भी सही होता। <coughs> Option number B is the right answer. <coughs> अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है कि प्राचीन प्राचीन पुष्कलावती का समीकरण किसके साथ किया गया है? इसका जो समीकरण किया गया है वो चार सद्दा के साथ किया गया है। किसके साथ? चार सद्दा के साथ किया गया है। इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य ये है कि प्राचीन भारत का जो पश्चिमी सीमांत था, पश्चिमी सीमांत पर दो नदियां थीं, एक का नाम था स्वात, एक का नाम था काबुल। इन नदियों के संगम पर एक नगरी बसी थी जिसका नाम था पुष्कलावती। इसका जो समीकरण है वह पेशावर, जो कि अब इस समय जो कि पाकिस्तान में स्थित है, जो इस समय कहाँ पर स्थित है, जो इस समय पाकिस्तान में स्थित है, वहाँ पर एक जगह है चार सद्दा, वहाँ पर एक लोकेशन क्या है, उसकी लोकेशन का नाम है चारसद्दा, इस नामक स्थान से इसके बारे में पता चलता है। रामायण से जो भरत जी के जो पुत्र थे उनका नाम था पुष्कर, उनके द्वारा पुष्कलावती को बसाए जाने का उल्लेख किया गया है। प्राचीन काल में अच्छे घोड़े बनाने के लिए जो ये कंबोज है ना, कंबोज बहुत फेमस था, तो आपको ये याद रखना है। और ये भी अगर पूछा जा सकता है कि चारसद्दा की स्थापना किन्होंने करी थी, तो आप बता सकते हो भरत जी के जो पुत्र थे वो पुष्कर जी थे, उन्होंने इसकी स्थापना करी थी। और अच्छे घोड़ों के लिए कौन प्रसिद्ध था? अच्छे घोड़ों के लिए कंबोज जो एक क्षेत्र था वह बहुत प्रसिद्ध था। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वह है option number B is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोला है प्राचीन भारत में अच्छे घोड़ों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा स्थान प्रसिद्ध था? तो मैंने बताया था वह कौन सा था, वह था Kamboj. Option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोला माहिष्मती नगर किस mahajanpad में स्थित था? तो यह जो स्थित था वह था अवंती में स्थित। ठीक है, इसके बारे में भी महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। अगर छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में बात किया जाए तो सोलह जो mahajanpad हैं, सोलह महाजनपदों में एक प्रमुख राजतंत्र के रूप में प्रतिष्ठित अवंती जो है वो पश्चिम तथा मध्य मालवा के क्षेत्र में बसा हुआ था। ये जो अवंती है ना, अवंती के दो भाग थे, कौन कौन से? एक उत्तरी अवंती था, एक उत्तरी अवंती था और एक दक्षिणी अवंती था। उत्तरी अवंती की जो राजधानी थी ना वह थी उज्जैनी, वह थी उज्जैनी। और दक्षिणी अवंती की जो राजधानी थी ना वह थी माहिष्मती। वह क्या थी? वह थी माहिष्मती। दोनों के बीच में एक नदी बहती थी, उस नदी का क्या नाम था? उस नदी का नाम था वेत्रवती। उस नदी का नाम क्या था? उस नदी का नाम था वेत्रवती। ठीक है, अगर बुद्ध काल में अवंती की राजधानी जो थी ना, बुद्ध काल में ही अवंती की जो राजधानी थी वह थी उज्जैनी। जहाँ वहाँ के राजा कौन थे? वहाँ के उस समय राजा थे राजा प्रद्योत। कौन थे? राजा प्रद्योत। और जो एक mahajanpad और आता है उसका नाम क्या है? अश्मक। ये जो दे रखा है अश्मक की राजधानी अगर पूछ ली जाए, अश्मक की राजधानी क्या थी? इसका नाम था पोतन, या पोतन को भी पोटिल भी बोलते हैं। ठीक है, और अगर मत्स्य महाज mahajanpad की बात की जाए तो इसकी लोकेशन कहाँ पर है? इसकी लोकेशन राजस्थान के जयपुर क्षेत्र में स्थित है। और ये जो लास्ट पे दिया है वत्स, वत्स की राजधानी क्या थी? वत्स की राजधानी थी कौशाम्बी। वत्स की राजधानी क्या थी? वत्स की राजधानी थी कौशाम्बी। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब था क्या था? इस प्रश्न का सही जवाब था option number B is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोला चंड प्रद्योत किस प्राचीन गणराज्य के राजा थे? तो मैंने बताया था या कहाँ के राजा थे? या अवंती के राजा थे। कहाँ के? अवंती के राजा थे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है कि अस्मक mahajanpad का प्रमुख नगर कौन था? अस्मक mahajanpad का जो प्रमुख नगर था उसका नाम था पोतन। ठीक है, अस्मक mahajanpad जो था वह गोदावरी नदी, मतलब जो आंध्र इस समय का जो आंध्र प्रदेश है इसके तट पर स्थित था। इसकी राजधानी थी वह क्या थी? वह पोतन थी। और पोतन को भी पोटिल भी बोलते हैं। क्या? पोटिल भी बोलते हैं। यह एकमात्र mahajanpad था जो दक्षिण भारत में स्थित था। पुराणों के अनुसार अगर मानी जाए तो अस्मक के राजतंत्र की जो स्थापना करी थी वो इक्ष्वाकु वंशीय शासकों ने करी थी। किन्होंने की थी? इक्ष्वाकु इक्ष्वाकु वंशीय जो शासक थे इन्होंने इसकी स्थापना करी थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब है वह है option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है गोदावरी नदी के तट पर स्थित mahajanpad कौन है? तो मैंने बताया था गोदावरी नदी के तट पर स्थित जो नगर था, mahajanpad था, उसका नाम क्या था? उसका नाम था Asmaka. Option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न बोला है कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व का मत्स्य mahajanpad जो है वह कहाँ स्थित था? वह स्थित था राजस्थान में। Option number B is the right answer. Option number B is the right answer. इसके बारे में भी कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य ये है कि अगर छठी शताब्दी ईसा पूर्व की बात की जाए तो सोलह बड़े राज्य थे जिन्हें mahajanpad हम कहते थे। मैंने बताया था बौद्ध ग्रंथ के अंगुत्तर निकाय में सोलह महाजनपदों के बारे में बताया गया है, सबके नाम और उनकी राजधानियों के बारे में आपको बताया जा चुका है। इन महाजनपदों में जो मत्स्य mahajanpad था उसकी राजधानी क्या थी? उसकी राजधानी थी विराटनगर। और मत्स्य mahajanpad जो था वो राजस्थान राज्य में स्थित था। और अंग की राजधानी जो थी वह थी चंपा, और जो सूरसेन की राजधानी थी वह थी मथुरा। और अगर महत्वपूर्ण तथ्य जानें तो जो गांधार जनपद में स्थित दो जो तक्षशिला था वह सिंधु तथा झेलम नदी के तट पर स्थित था। अगर प्राचीन काल में अपनी शिक्षा, व्यापार तथा कला के लिए यह प्रसिद्ध था। इस काल में कई गणतंत्र भी थे जिसमें वैशाली के लिच्छवी विश्व के विश्व का एक तरीके से पहला गणतंत्र हम कह सकते हैं। प्रारंभिक गणतंत्र में शाक्य भी शामिल थे और यौधेय इस काल के गणतंत्रों में शामिल नहीं थे। अगर भारतीय प्राचीन सिक्के जो थे वह पाँचवीं शताब्दी ईसा पूर्व से पहले के नहीं हैं। और अगर बात की जाए चेदी जनपद की, तो चेदी जनपद की जो राजधानी थी उसका नगर था, उसका नाम था सोतिवती नगर। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब था क्या था? इस प्रश्न का सही आंसर था option number B is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोला है छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व सुक्तिमती किसकी राजधानी थी? जो सुक्तिमती थी वह चेदी की राजधानी थी। Option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है चेदी जनपद की राजधानी क्या थी? तो मैंने बताया था चेदी जनपद की राजधानी क्या थी, वह थी सोतिवती नगर। क्या था? Sotivati Nagar. Option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है कि प्राचीन नगर तक्षशिला निम्नलिखित में से किनके बीच स्थित था? तो मैंने बताया था यह सिंधु तथा झेलम के बीच स्थित था। Option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है तक्षशिला किसके लिए प्रसिद्ध था? जो तक्षशिला था वह विद्या और अध्ययन के लिए भी फेमस था, वह वाणिज्य तथा व्यापार के लिए भी फेमस था, वह कला तथा शिल्प के लिए भी फेमस था। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, इन तीनों के लिए प्रसिद्ध था। Option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है सोलह महाजनपदों के युग में मथुरा इनमें से किसकी राजधानी थी?
जो मथुरा थी इनमें से किसकी राजधानी थी? मथुरा जो है वह सूरसेन की राजधानी थी। किनकी राजधानी थी? सूरसेन की राजधानी थी। Option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोला है चंपा किस mahajanpad की राजधानी थी? चंपा जो है वह अंग की राजधानी थी। Option number D is the right answer. ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है कि विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो मैंने ये बताया था यह किसके द्वारा स्थापित किया गया था? ऑप्शन नंबर डी लिच्छवी के द्वारा स्थापित किया गया था। Option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न बोल रहा है कि प्रारंभिक गणतंत्र प्रारंभिक गणतंत्र में कौन सा नहीं है? तो प्रारंभिक गणतंत्र में शाक्य भी शामिल थे, लिच्छवी भी शामिल थे, जो यौधेय थे ना वह शामिल नहीं थे। तो option number C is the right answer. और आज के अंतिम प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अंतिम प्रश्न बोल रहा है प्राचीनतम भारतीय सिक्के निम्नांकित से पहले के नहीं है। किसके पहले के नहीं है? मैंने बताया था, या पाँचवीं शताब्दी के पूर्व के नहीं है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? Option number B is the right answer. तो यह जो सीरीज चल रही है कैसी लग रही है आपको, प्लीज़ कमेंट SECTION में लिख के बताइए। और किसी भी तरीके की कोई भी सजेशन देना हो तो आप कमेंट SECTION में लिख के बता सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों, घर घर वालों से और अपने ग्रुप में प्लीज़ इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। धन्यवाद।